Hello students, welcome to channel sabkuchknow। आज आप लोग पढ़ेंगे क्लास नाइन्थ Ncert मैथ का प्रश्नावली 10.4 का सेकेंड क्वेश्चन से आगे। इससे पहले वाले पार्ट में आप लोगों ने प्रश्नावली 10.4 में क्वेश्चन फर्स्ट तक पूरा कंप्लीट पढ़ाई किया था। तो अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि सभी लोग आसानी से ऑनलाइन पढ़ाई कर सकें। देखिए, इसमें कुछ लोगों ने कमेंट किया था कि सर आप चैप्टर 8 और 9 पढ़ाइए। तो आप लोग जानते हैं कि कोरोना की वजह से जो 30% कोर्स कम किया गया है उसमें चैप्टर 8 और 9 इस साल आप लोगों को नहीं पढ़ना है, तो इसलिए हमने चैप्टर 7 के बाद से चैप्टर 10 को शुरू किया है। आप लोगों को 8 और 9 नहीं पढ़ना है। तो देखिए यहाँ पर सेकेंड क्वेश्चन दिया हुआ है, यदि एक वृत्त की दो समान जीवाएं वृत्त के अंदर प्रतिच्छेद करें तो सिद्ध कीजिए कि एक जीवा के खंड दूसरी जीवा के संगत खंडों के बराबर हैं। पहले तो ध्यान से क्वेश्चन को समझेंगे, फिर फिगर बनाएंगे और फिगर बनाने के बाद क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। आप लोग प्रमेय जितने भी इससे पहले आप लोग पढ़ चुके हैं उसको आप लोगों को याद रखना है, सबका यूज होता रहेगा। तो देखिए कह रहा है यदि एक वृत्त की दो समान जीवाएं वृत्त के अंदर प्रतिच्छेद करना, कह रहा है कोई एक वृत्त है, हम लोग एक वृत्त बना लेते हैं। कह रहा है कोई एक वृत्त है, मान लीजिए इसका केंद्र ओ हो गया, तो एक वृत्त है और कह रहा है कि वृत्त की दो समान जीवाएं वृत्त के अंदर प्रतिच्छेद कर रहे हैं। दो जीवाएं इसमें हम लोग लेंगे, जो दोनों जीवाएं होंगी वो क्या होंगी, एक दूसरे को प्रतिच्छेद करेंगी। मान लीजिए एक जीवा हमने ऐसे ले लिया और एक जीवा हमने ऐसे ले लिया, ये दोनों जीवाएं क्या हैं, मान लीजिए एक जीवा का नाम हो गया ए बी और एक जीवा का नाम हो गया सी डी। दोनों एक दूसरे को देखिए प्रतिच्छेद कर रहे हैं, किस बिंदु पर, यहाँ भी कुछ नाम ले लेते हैं। मान लीजिए हमने ले लिया, इसका नाम है पी, पी पर प्रतिच्छेद कर रहे हैं। देखिए क्वेश्चन क्या कहा है, यदि एक वृत्त की दो समान जीवाएं, ये जो दोनों जीवाएं हैं ये क्या है एक दूसरे के, ये जो दोनों जीवाएं हैं एक दूसरे के समान है। तो कह रहा है वृत्त के अंदर अगर प्रतिच्छेद करना, देखिए एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करना तो सिद्ध कीजिए। सिद्ध क्या करना है ये ध्यान देना आप लोगों को, एक जीवा के खंड दूसरी जीवा के संगत खंडों के बराबर होते हैं। खंड किसको कहते हैं, देखिए खंड मतलब कई भाग में अगर बट गया तो वही खंड कहलाता है। जैसे देखिए ये जो जीवा ए बी था दो खंडों में बट गया, किसमें, एक ए पी में एक पी बी में, और एक ये सी डी जो जीवा था सी पी में और पी डी में बट गया है। तो हम लोगों को सिद्ध क्या करना है, एक जीवा के खंड दूसरी जीवा के संगत खंडों के बराबर होंगे। मतलब एक जीवा के जो खंड होंगे, जैसे मान लीजिए इस जीवा का जो खंड है पीबी, ये किसके बराबर सिद्ध करना होगा, इस जीवा के, इस पीसी के बराबर।
फिर इस जीवा का जो ये पी ए होगा इस जीवा के पी डी के संगत खंडों के बराबर होंगे। मतलब ये खंड इस जीवा का ये हो गया बड़ा वाला, तो ये हमको सिद्ध करना है इस बड़े वाले खंड के बराबर होगा, ये छोटा वाला इस छोटे खंड के बराबर होगा, ये हमको सिद्ध करना है। हम लोग इसमें देखिए सिद्ध करने के लिए क्या करेंगे, हम लोग रचना करेंगे। पहले हम लोग क्वेश्चन लिखते हैं, जो भी सिद्ध करने वाले क्वेश्चन होते हैं उसमें सबसे पहले लिखते हैं ज्ञात है, तो हम लोग हेडिंग लिखेंगे ज्ञात है। अब ज्ञात है में क्या दिया हुआ है, एक वृत्त दिया हुआ है जिसकी दो समान जीवाएं भी दिया है, वृत्त पर प्रतिच्छेद भी कर रहा है, तो ये हम लोग लिखेंगे, लिखेंगे एक वृत्त तथा उसकी दो समान जीवाएं, एक वृत्त दिया हुआ है तथा उसकी दो समान जीवाएं, समान जीवाएं कौन कौन, ए बी और सी डी, दो समान जीवाएं ए बी तथा सी डी, इतना दिया हुआ है। और देखिए दोनों जीवाएं एक दूसरे को बिंदु पी पर प्रतिच्छेद करना, लिखेंगे तथा दोनों जीवाओं का, दोनों जीवाओं का प्रतिच्छेद बिंदु, दोनों जीवाओं का प्रतिच्छेद बिंदु P, ये P दिया हुआ है, दोनों प्रतिच्छेद कर रहे हैं। अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग लिखेंगे सिद्ध करना है, ज्ञात हमने लिख दिया तो लिखेंगे सिद्ध करना है। अब सिद्ध क्या करना है ये आप लोग ध्यान से समझेंगे। हमने आप लोगों को बताया कि जो जीवा के खंड, संगत खंड होंगे वो एक दूसरे के बराबर होंगे, ये सिद्ध करना है। तो इस जीवा का संगत खंड कौन है, इस जीवा का पीबी है और इस जीवा का पीसी है। तो हम लोग लिखेंगे यही सिद्ध करना है, पीबी बराबर पीसी तथा और क्या सिद्ध करना है, इस जीवा का एक खंड ये भी है एपी तथा एपी बराबर कौन, एपी बराबर कौन, ये डीपी, ये हमको सिद्ध करना है। अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग करेंगे रचना। रचना क्यों करेंगे, क्योंकि हम लोग रचना से त्रिभुज बनाएंगे, जब तक त्रिभुज नहीं बनाएंगे तब तक हम लोग कुछ सॉल्व नहीं कर सकते हैं। तो देखिए सबसे पहला काम क्या करेंगे, हम लोग केंद्र को इस P से मिला देंगे। क्या करेंगे, इस केंद्र को हमने P से मिला दिया, तो हम लोग लिखेंगे केंद्र ओ को, केंद्र ओ को बिंदु P से, बिंदु P से मिलाया। अब देखिए इतना हमने कर लिया, अभी और भी रचना करेंगे, अभी त्रिभुज नहीं बनाया। अब हम लोग क्या करेंगे, सबसे ध्यान देने वाली बात यह होगी, हम लोग खींचेंगे यहां से लंब ओ से इस ये जो सी डी जीवा है इस पर हम लोग क्या डालेंगे, एक लंब डालेंगे। लंब डालेंगे मतलब 90 अंश का कोण बनाएगा, यहां भी, यहां भी, इधर। और फिर हम लोग यहां से इस ए बी वाले जीवा पर भी लंब हम लोग डालेंगे, 90 अंश का कोण बनाएगा। ध्यान दीजिएगा आप लोग, लंब हमने डाला है। लंब डालेंगे तो यहाँ कुछ नाम लिख लेते हैं। मान लीजिए हमने लिख लिया एम और एन, हमने ये नाम लिख लिया। अब ध्यान क्या देना आप लोगों को, देखिए दो त्रिभुज बने, हमने त्रिभुज क्यों बनाया, रचना क्यों किया, इसको भी देखते हैं। पहले हम लोग रचना को लिख लेते हैं। मिलाया तथा, तथा केंद्र ओ से, केंद्र ओ से जीवा, जीवा इस ए बी पर हमने लंब खींचा है और सी डी पर भी, तो हम लोग लिखेंगे केंद्र ओ से जीवा ए बी तथा जीवा सी डी पर लंब, लंब कौन है, ओ एम। देखिए हमने क्या लिखा, जीवा ए बी तथा जीवा सी डी पर, ए बी पर हमने क्या खींचा है, ओ एन, तो ए बी तथा जीवा सी डी पर लंब ओ एन तथा ओ एम खींचा। इतना आप लोग लिख लेंगे रचना में। अब हम लोग लिखते हैं प्रमाण। अब यहां से हम लोग सिद्ध करते हैं इसको। तो देखिए कैसे जानेंगे रचना करना है, क्या करना है। पहले तो जानेंगे त्रिभुज बनाना है। त्रिभुज बनाने के लिए ओ को पी से मिला दिए और लंब खींचेंगे। लंब खींचेंगे, देखिए क्यों, हमको क्या करना है, हमको ये सिद्ध करना है कि कौन, ये, ये जो पी बी होगा किसके बराबर होगा, पी सी के बराबर होगा। देखिए पी बी किसके बराबर होगा, पी सी के, ये हमको सिद्ध करना है। तो सिद्ध करने के लिए देखिए हम लोग क्या करेंगे, जब दो त्रिभुज हमने बना लिया, हम लोग इतना सिद्ध कर लेंगे। ये दोनों त्रिभुजों को अगर हम लोग सर्वांगसम दिखा देते हैं, सर्वांगसम दिखाने से हमारा क्या होगा, इतना सिद्ध हो जाएगा। ये त्रिभुज में ये इसके बराबर हो जाएगा सर्वांगसम दिखाने के बाद। जब ये इसके बराबर हो जाएगा तो हम लोग सिद्ध कर सकते हैं आसानी से। इसलिए हमने त्रिभुज बनाया और ये लंब खींचा। लंब खींचने से फायदा क्या होगा ये देखिए, आप लोग जानते हैं वृत्त के केंद्र से किसी जीवा पर डाला गया लंब जीवा को समद्विभाजित करता है, मतलब दो बराबर भागों में बांटता है। हमने लंब खींचा इस पर तो ये बराबर होंगे कौन, सी एम और एम डी। ये जीवा को दो बराबर भागों में बांटता है।
फिर इसी तरह से हमने ओ एन लंब खींचा तो ए एन और एन बी बराबर होंगे। इसका फायदा अभी देखिए कैसे होगा। पहले तो हम लोग दोनों त्रिभुजों को सर्वांगसम दिखाते हैं। तो देखिए लिखेंगे त्रिभुज, एक ये है ओ एम पी और एक ओ एन पी। लिखेंगे त्रिभुज ओ एम पी तथा त्रिभुज ओ एन पी में। अब इन दोनों त्रिभुजों में हमको क्या करना है, सर्वांगसम दिखाना। तो देखते हैं हम लोग सर्वांगसम हम लोग कैसे दिखाएंगे। ओ एम बराबर होगा किसके, ओ एन के। ओ एम बराबर होगा किसके, ओ एन के। क्यों बराबर होगा? बराबर जीवाएं केंद्र से समदूरस्थ होती हैं। आप लोग ये प्रमेय पढ़ चुके हैं कि अगर वृत्त में जितनी भी जीवाएं होंगी वो केंद्र से बराबर दूरी पर होती है, तो इसलिए ओ एम बराबर होगा किसके, ओ एन के। हम लोग लिखेंगे ओ एम बराबर होगा किसके, ओ एन के। कारण क्या लिखेंगे, बराबर जीवाएं, बराबर जीवाएं केंद्र से समदूरस्थ होती हैं। किसी भी वृत्त में बराबर जो जीवाएं होती हैं केंद्र से बराबर दूरी पर होती हैं, ये प्रमेय आप लोग पढ़ चुके हैं। तो ओ एम के बराबर ओ एन हो गया। और देखिए ये ओ पी लाइन है, इस वाले त्रिभुज में भी है, उस वाले त्रिभुज में भी है, तो हम लोग लिखेंगे ओ पी बराबर ओ पी। कारण क्या लिखेंगे, उभयनिष्ठ। अब देखिए जब ये समकोण त्रिभुज है, 90 अंश वाला त्रिभुज है, कर्ण उसमें देखिए है, कर्ण दोनों में बराबर है, तो कोई एक ही भुजा बराबर हो गया, मतलब कोई दो ही चीज पर हम लोग इसको सर्वांगसम लिख सकते हैं समकोण त्रिभुज वाले में। हम लोग लिखेंगे इसलिए त्रिभुज O M P, O M P सर्वांगसम होगा किसके, त्रिभुज ओ एन पी के। यहां कारण क्या लिखेंगे, आर एच एस द्वारा। अब इस तरह से ये जब सर्वांगसम हो गया, सर्वांगसम दिखाने से हमको फायदा क्या हुआ, अब हम लोग कह सकते हैं इस त्रिभुज का एम पी और इस त्रिभुज का पी एन दोनों बराबर होंगे। हम लोग लिख सकते हैं इसलिए एम पी, इस त्रिभुज का एम पी है, इस त्रिभुज का पी एन है, उसके बराबर होगा। कारण क्या लिखेंगे, सीपीसीटी द्वारा, सीपीसीटी द्वारा। अब देखिए जब ये बराबर हो गया, इसको हम लोग बना लेते हैं समीकरण फर्स्ट, इसका हम लोग यूज करेंगे एम पी इक्वल पी एन जो आया इसको हम लोग समीकरण फर्स्ट बना लिए, इसको हम लोग यूज करते हैं। अब देखिए कैसे क्या करना है, अब हम लोग लिखते हैं, देखिए पहले क्वेश्चन में दे दिया ये जीवा ए बी बराबर है किसके, जीवा सी डी के। क्वेश्चन में ही दिया है कि दो बराबर जीवाएं हैं, दो समान जीवाएं हैं। हम लोग लिखेंगे, अब यहां लिखते हैं, लिखेंगे चूंकि ए बी बराबर है किसके, ये जो ए बी बराबर है किसके, सी डी के, ये क्वेश्चन में दिया हुआ है। तो ए बी जब सी डी के बराबर हम लोग क्या कर सकते हैं, हाफ ए बी ले सकते हैं। हाफ मतलब आधा ए बी, आधा ए बी क्यों लेंगे, देखिए हमने इतना सिद्ध कर लिया है एम पी बराबर है पी एन के, अब हमको इतना सिद्ध करना है, इतना, तो इतना कैसे आएगा, ये आधा होता है इसका और ये आधा होता है इस ए बी का। आधा लेंगे कैसे, ए बी का हमको आधा लेना है, सी डी का आधा हम लोग एक बटा दो से दोनों में गुणा कर सकते हैं। हम लोग लिखेंगे इसलिए हाफ ए बी बराबर हाफ सी डी। आप लोग जानते हैं दोनों पक्षों में हम लोग एक ही संख्या से गुणा भाग जोड़ घटाना कर सकते हैं। यहाँ कारण भी लिख सकते हैं आप लोग, लिखेंगे एक बटा दो से दोनों पक्षों में गुणा करने पर, एक बटा दो से दोनों पक्षों में हमने गुणा किया। आप देखिए हाफ ए बी का मतलब क्या हुआ, ध्यान दीजिएगा आप लोग, ए बी का आधा कौन है, ए बी का आधा देखिए ये होगा ए एन और एन बी, दोनों आधा आधा होंगे। क्यों होंगे, आप लोग प्रमेय एक पढ़ चुके हैं, वृत्त के केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब जीवा को समद्विभाजित करता है, मतलब दो बराबर भागों में बांटता है। तो कौन लंब जब यहां खींचा गया तो ए एन और एन बी बराबर होंगे, तो हाफ ए बी, इस ए बी का आधा कौन होगा, ए एन भी आधा होगा और एन बी भी आधा होगा। तो हमको ए एन की जरूरत नहीं है, हमको एन बी की जरूरत है, तो हम लोग ले सकते हैं N B. Half A B के जगह पर हम लोग क्या ले सकते हैं, ए बी का आधा कौन होगा, एन बी, तो इसके जगह पर हम लोग ले सकते हैं एन बी बराबर कौन होगा, हाफ सी डी। देखिए सी डी का आधा कौन होगा, वृत्त के केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब जीवा को समद्विभाजित करता है, तो मतलब सी एम और एम डी बराबर होंगे। तो सी डी का आधा कौन होगा, सी एम भी होगा एम डी भी। हमको सी एम की जरूरत है तो हम लोग सी डी का आधा क्या लिख सकते हैं, सी एम लिख सकते हैं। सी डी का आधा कौन होगा, सी एम होगा, क्योंकि यहां लंब खींचा गया, लंब दो भागों में बांटता है। हम लोग कारण यहां लिख लेंगे, लिखेंगे वृत्त के केंद्र से, वृत्त के केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब जीवा को समद्विभाजित करता है, समद्विभाजित करता है। ये हम लोग कर लेंगे इतना। अब देखिए एनबी बराबर जब सी एम आया तो हम लोग क्या करेंगे, इसका और इसका यूज करेंगे, इसको बना लेते हैं समीकरण दो। तो हम लोग ऐसे लिखेंगे, देखिए पहले हमने एमपी लिया है तो एमपी तो पहले हमको सीएम की जरूरत होगी, तो हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं एनबी बराबर सीएम है, या हम लोग लिख सकते हैं सीएम बराबर एनबी। ये समीकरण दो बना लेते हैं। अब हम लोग क्या करेंगे, समीकरण एक में समीकरण दो को जोड़ देंगे। देखिए लिखेंगे समीकरण एक में समीकरण दो को जोड़ने पर, अब देखिए जब जोड़ेंगे तो क्या होगा, बाएं साइड में बायां साइड जोड़ते हैं तो हम लोग लिखेंगे M P M P plus C M बराबर पी एन में जोड़ेंगे कौन, N B, P N plus N B. अब देखिए M P plus C M क्या होगा, देखिए ध्यान दीजिए M P plus C M इसको हम लोग लिख सकते हैं क्या, सी पी लिख सकते हैं। ध्यान दीजिए, देखिए हम लोग क्या लिख सकते हैं, M P plus C M, देखिए एम पी और प्लस सी एम पूरा मिला के यहां से यहां तक हो रहा है पी सी, तो हम लोग इसके जगह पर लिख सकते हैं पी सी बराबर P N plus N B. देखिए P N plus N B, P N और एन बी जोड़ेंगे तो क्या होगा, ये पी बी होगा, तो इसके जगह पर हम लोग लिख सकते हैं पी बी। यही हमको देखिए सिद्ध करना था, पी बी बराबर पी सी, इसी को हम लोग लिख सकते हैं पी बी बराबर पी सी। ये हमको प्रूव करना था, हम लोग लिखेंगे प्रूव्ड। अब देखिए पीबी बराबर पीसी जब हो गया तो इसी तरह एपी बराबर डीपी भी हो जाएगा, तो हम लोग दूसरा प्रूव नहीं करते हैं, यहाँ लिख दिया जाता है, एक प्रूव करने के बाद लिखते हैं इसी प्रकार, इसी प्रकार एपी बराबर डीपी, इसी प्रकार लिखेंगे एपी बराबर डीपी, ये भी हो गया प्रूव्ड। दोनों जब सेम रहते हैं एक ही जैसा प्रूव करना, तो एक प्रूव करके दूसरा इसी प्रकार लिख दिया जाता है। इस तरह से ये क्वेश्चन आप लोगों का सॉल्व होता है। हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्ड को देखते हैं। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थर्ड दिया है, यदि एक वृत्त की दो समान जीवाएं वृत्त के अंदर प्रतिच्छेद करें तो सिद्ध कीजिए कि प्रतिच्छेद बिंदु को केंद्र से मिलाने वाली रेखा जीवाओं से बराबर कोण बनाती है। इसमें देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है कोई एक वृत्त दिया हुआ है, देखिए मान लीजिए ये वृत्त है जिसका केंद्र ओ हमने मान लिया, और कह रहा है कि वृत्त की दो समान जीवाएं होंगी, दो मान लीजिए हमने समान जीवाएं ए बी और सी डी इसमें खींच दिया है। कह रहा है कि एक वृत्त के अंदर प्रतिच्छेद कर रहा है, देखिए बिंदु पी पर प्रतिच्छेद कर रहा है, मतलब एक दूसरे को काट रहे हैं, इसके पहले वाला सेम फिगर है ये। तो कह रहा है प्रतिच्छेद करना, तो प्रतिच्छेद बिंदु को केंद्र से मिलाने वाली रेखा, जो प्रतिच्छेद बिंदु है इसको जो केंद्र से मिलाने वाली जो रेखा होगी, रेखा कौन होगी, ओपी।
ये रेखा कौन होगी? ओपी। मिलाने वाली रेखा जीवाओं से बराबर कोण बनाती है। अब जो ये मिलाने वाली रेखा है केंद्र से प्रतिच्छेद बिंदु को जीवाओं से बराबर कोण बनाती है, मतलब जीवा ये है तो देखिए जीवा से ये कोण बनाता है और जीवा से ये कोण बनाता है। यही हमको सिद्ध करना है कि ये दोनों एक दूसरे के बराबर होंगे। बराबर कैसे सिद्ध हम लोग करेंगे? दोनों कोणों को इसमें सिद्ध करना है बराबर। तो हम लोग देखिए क्या करेंगे, यहां से एक लंब खींच देंगे, इस पर त्रिभुज बनाएंगे और यहां से भी लंब खींच देंगे। लंब मान लीजिए हमने एम और एन खींच दिया। जब दो त्रिभुज हो गए, देखिए दोनों त्रिभुजों को अगर हम लोग सर्वांगसम दिखा दें, ये लंब हमने खींचा है मतलब 90 अंश का कोण बनेगा, सर्वांगसम दोनों को दिखा दें तो कह सकते हैं ये कोण इसके बराबर है। काफी इजी क्वेश्चन हम लोग लिखेंगे क्या, सबसे पहले लिखेंगे ज्ञात है। ज्ञात है में जो दिया हुआ हम लोग लिखते हैं, सेम इसके पहले जैसा क्वेश्चन है, लिखेंगे एक वृत्त, एक वृत्त की दो समान जीवाएं, एक वृत्त की दो समान जीवाएं कौन कौन, ए बी और सी डी। ये दिया हुआ है कि एक वृत्त की दो समान जीवाएं हैं और कह रहा है एक प्रतिच्छेद बिंदु P तथा प्रतिच्छेद बिंदु P को O से मिलाती हुई मिलाती हुई रेखा, ये OP दिया हुआ है, P को O से मिलाती हुई रेखा OP दिया हुआ है। अब हम लोग क्या लिखेंगे, ज्ञात है हो गया, हम लोग लिखते हैं सिद्ध करना है। सिद्ध क्या करना है, देखिए सिद्ध हमको ये करना है, ये कोण इसके बराबर होगा। इस कोण का नाम हम लोग कैसे लिखेंगे, लिखेंगे ओ पी एम। हम लोग लिखेंगे कोण ओ पी एम बराबर होगा किसके, कोण ओ पी एन के, ओ पी एन के। ये हमको सिद्ध करना है। रचना हमने कर लिया है, देखिए उसको भी लिख लेंगे, लिखेंगे रचना। रचना हमने क्या किया है, ओ से लंब हमने खींचा है ओ एम और यहाँ ओ एन हमने लंब खींचा है। हम लोग लिखेंगे ओ एम लंब किस पर, सी डी पर। तो ऐसे शॉर्ट में हम लोग लिख सकते हैं ओ एम लंब खींचा सी डी, ओ एम लंब सी डी तथा ओ एन लंब किस पर हमने खींचा है, ए बी पर, ओ एन लंब ए बी खींचा। अब देखिए जब हमने लंब खींच लिया, दो त्रिभुज बनाया, दोनों को सर्वांगसम दिखाते हैं, हम लोग लिखेंगे प्रमाण। अगर दोनों को सर्वांगसम हम लोग दिखा देते हैं तो हम लोग कह देंगे ये कोण इसके बराबर होगा। तो यही हम लोगों को दिखाना, हम लोग लिखेंगे त्रिभुज ओ पी एम, लिखेंगे त्रिभुज O P M, O P M ये त्रिभुज है ओ पी एम और ओ पी एन में, तथा त्रिभुज ओ पी एन में, दोनों त्रिभुजों में हमको सर्वांगसम दिखाना है। तो देखिए ओ एम हम लोग लिख सकते हैं ओ एन के बराबर, हम लोग लिखेंगे ओ एम बराबर ओ एन। कारण क्या लिखेंगे कि समान जीवाएं केंद्र से समदूरस्थ होती हैं। लिखेंगे हम लोग वृत्त की समान जीवाएं, वृत्त की समान जीवाएं केंद्र से समदूरस्थ होती हैं, समदूरस्थ होती हैं। ये हम लोगों ने लिख लिया, O M equal O N है। फिर हम लोग लिख सकते हैं कौन, ओपी बराबर ओपी, क्योंकि दोनों त्रिभुजों में है। हम लोग लिखेंगे ओपी बराबर है ओपी के। कारण क्या लिखेंगे, उभयनिष्ठ। अब देखिए जब ये समकोण त्रिभुज है, कर्ण देखिए दोनों में बराबर है, नब्बे के सामने वाला कर्ण होता है, ओपी दोनों में है, दोनों में बराबर है। तो जब कर्ण और कोई एक भुजा बराबर हो दो समकोण त्रिभुजों में, तो हम लोग कह सकते हैं कि दो ही चीजों पर त्रिभुज सर्वांगसम हम लोग लिखेंगे। इसलिए त्रिभुज ओ पी एम सर्वांगसम होगा किसके, त्रिभुज ओ पी एन के। जब दोनों सर्वांगसम है किस रूल से, आर एच एस द्वारा। और जब दो त्रिभुज सर्वांगसम हो गए तो हम लोग कह सकते हैं सभी संगत भुजा संगत कोण बराबर होते हैं, इसलिए हम लोग कह सकते हैं ये कोण इसके बराबर होगा। तो हम लोग लिख सकते हैं इसलिए ओ पी एम, इसलिए कोण ओ पी एम बराबर होगा किसके, कोण ओ पी एन के, ओ पी एन के। यही हम लोगों को सिद्ध करना था। देखिए तो यहां लिख देंगे सीपीसीटी द्वारा, सीपीसीटी द्वारा, और यहां हम लोग लिखेंगे प्रूव्ड। तो इस तरह से आप लोगों को क्वेश्चन सॉल्व करना है। बाकी के बचे हुए क्वेश्चन आप लोग अगले पार्ट में देखेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही।